नमस्कार दोस्तों, मैं महेश कुमावत mothers के डिफेंस चैनल पर आप सबका स्वागत करता हूं। तो देखिए बच्चों, हम पढ़ रहे थे किसके बारे में, फ्लूइड मैकेनिक्स के बारे में, बस उसी को आज हम फिर से कंटिन्यू करने जा रहे हैं, ठीक है। हाँ, तो सेशन को शुरू करते हैं। सेशन को शुरू करने से पहले सब लोग सेशन को लाइक करें, लाइक करें सेशन को फटाफट से लाइक करें और साथ में अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो, है ना। तो चलिए शुरू करते हैं हम। तो कल की क्लास में हम हाइड्रोस्टेटिक प्रेशर के बारे में पढ़ रहे थे और थोड़ा बहुत मैं बता के गया था। तो चलिए वहीं से शुरू करते हैं हाइड्रोस्टेटिक प्रेशर से और पढ़ते हैं कि क्या होता है हाइड्रोस्टेटिक प्रेशर और किस तरीके से ये लगता है। और साथ ही हम यहाँ पर जो हमारे सामने टॉपिक आने आ रहा है hydrostatic pressure inside the liquid surface, liquid surface के अंदर कितना प्रेशर आएगा उसके बारे में थोड़ी बहुत चर्चा हमारी हुई थी, बस उसी को कंटिन्यू करना है हमें, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। जय भोलेनाथ, जय भोलेनाथ, हर हर महादेव, गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग। तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए सब लोग, देखिए भैया, अगर हम किसी लिक्विड को किसी कंटेनर में फिल करते हैं तो हमें पता है कि वो एक फ्री सरफेस बनाता है और इस फ्री सरफेस के ऊपर, फ्री सरफेस पे हम अगर इस पॉइंट को हम माने तो यहां पर जो प्रेशर आता है वो किसका आता है, एटमॉस्फेरिक एयर का। तो उस एटमॉस्फेरिक एयर के प्रेशर को मैंने मान लिया है, मान लो पी नोट। अब मुझे इसके अंदर किसी पॉइंट पे प्रेशर का पता करना है, मान लो ये कोई पॉइंट है, ठीक है, इस यहाँ इस पॉइंट पे प्रेशर पी है, तो इस प्रेशर पी को मुझे बताना है कि ये क्या होगा। तो क्या होगा, कल मैं बता के गया था कि ये जो प्रेशर पी आता है वो क्या आता है, एटमॉस्फेरिक प्रेशर पी नोट, यहाँ का प्रेशर, और प्लस वर्टिकली ये कितनी डेप्थ पे है, एच डेप्थ पे है। और अगर इस फ्लूइड का या लिक्विड का जो डेंसिटी है अगर वो रो है तो हम क्या लिख देते हैं, P naught plus rho g और क्या लिख देते हैं, एच, ये चीज लिख देते हैं। क्लियर? तो बस इतना ध्यान रखें कि किसी भी फ्लूइड के अंदर किसी पॉइंट पर अगर हमें प्रेशर लिखना हो तो सरफेस पे कितना प्रेशर है, अगर वो अगर हम कुछ एक्स्ट्रा अप्लाई कर रहे हैं तो वो वाला लेंगे, लेकिन यहां हम कुछ एक्स्ट्रा अप्लाई नहीं कर रहे हैं, हम मान के चल रहे हैं कि यहां सिर्फ एटमॉस्फेरिक प्रेशर है तो सिर्फ उसी को लेंगे। तो पी नोट और प्लस रो जी और कितनी डेप्थ पे है, वर्टिकली कितनी डेप्थ पे है, वो हाइट हम या डेप्थ हम क्या कर देंगे, लिख देंगे, ठीक है। क्लियर? चलिए आगे बढ़ते हैं। ये तो बात होगी किसकी, pressure inside the inside the liquid surface. अब इसके अंदर देखिए, इस इक्वेशन को अगर मैं देखूं, इस इक्वेशन को अगर मैं कहां पर ड्रॉ करूं, कहां पर ड्रॉ करूं, ग्राफ में ड्रॉ करूं, तो ये वाई एक्सिस पे अगर मैं प्रेशर ले लूं और एक्स एक्सिस पे मैं अगर डेप्थ ले लूं कि कितनी डेप्थ पे, एच के साथ इसके वेरिएशन को अगर मैं शो करूं किसमें, ग्राफ में, है ना। हाँ Sarvan Meena, very good morning. अगर मैं इस प्रेशर को डेप्थ के साथ अगर इस ग्राफ पे ड्रॉ करूं तो वो कैसा होगा बताएं फटाफट।
तो देखिए इस इक्वेशन को थोड़ा सा समझें, ये इक्वेशन किसकी इक्वेशन दिखाई दे रही है आपको? लाइन, लाइन की इक्वेशन दिख रही है, स्ट्रेट लाइन की इक्वेशन दिख, दिख रही है, क्योंकि अगर मैं इसको किससे रिप्लेस करूं, वाई एक्सिस पे, और ये क्या है, फिक्स एक कांस्टेंट टर्म है, और प्लस, ठीक है, प्लस रो जी एच किसके साथ, एच के साथ, एच को मैं किस पे दर्शा रहा हूं, एक्स पे। तो ये जो टर्म है अगर मैं इसको क्या बोल दूं, एम बोल दूं, तो देखिए यहां पर जो इक्वेशन बनी वो कैसी बनी, y is equal to M X plus में कांस्टेंट c बन गया, जहां y डिनोट कर रहा है प्रेशर को, x डिनोट कर रहा है इसकी डेप्थ h को, और साथ में m जो है वो डिनोट कर रहा है रो जी, और x को डिनोट कर रहा है h, ठीक है। तो इस तरीके से अगर हम ग्राफ बनाएं तो x is equal to यहां पर जीरो पुट करते ही y is equal to क्या आ जाता है, c। तो यहां पर भी h is equal to zero put करते ही y p is equal to कितना आ जाएगा, p नोट। मतलब ग्राफ कहां से शुरू नहीं हो रहा है, ओरिजिन से शुरू नहीं हो रहा है, है ना। अगर ग्राफ में p नोट नहीं होता, डायरेक्ट रो जी एच होता, तो वो ग्राफ वो, उस लाइन की जो वो लाइन जो है वो कहां से पास होती, ओरिजिन से पास होती। लेकिन अब यहाँ पी नोट, ये एटमॉस्फेरिक प्रेशर कुछ ना कुछ होगा यहाँ पर x is equal to zero पर, उसके बाद ये लीनियरली वेरी करेगी तो स्ट्रेट लाइन आ जाएगी। क्लियर। अब अगर और बात करें तो यहाँ अगर मान लो ये अगर इसका स्लोप है थीटा, तो यहाँ अगर इसका स्लोप लिखा जाए टेन थीटा, तो वो किसके बराबर होगा, रो इंटू जी के बराबर होगा, रो इंटू जी के बराबर होगा। तो यहां से हम क्या निकाल सकते हैं, इस ग्राफ से फ्लूइड की डेंसिटी भी निकाल सकते हैं अगर हमें बाकी रिमेनिंग डेटा अगर क्वेश्चन में गिवन हो तो, ठीक है। तो ये बात थी किसके बारे में, fluid pressure inside the fluid, ठीक। अब इसके बारे में थोड़ी सी और चर्चा करेंगे अगली स्लाइड के अंदर जो हम करने वाले हैं। यहां पर देखिए मैं कुछ पॉइंट आपको बताने जा रहा हूं, उन पॉइंटों को आप लोग ध्यान में रखेंगे कि ये फ्लूइड है, ये क्या है आपके पास, एक कंटेनर है, उस कंटेनर में मैंने फ्लूइड को फिल कर दिया है और अलग अलग मैं पॉइंट अज्यूम कर लेता हूं, ठीक है। अलग अलग पॉइंटों पे प्रेशर मैं अज्यूम करूंगा, ठीक है, उसके बारे में बात करेंगे। तो देखिए एक पॉइंट मैंने यहां पर अज्यूम किया है, एक पॉइंट जस्ट इसके नीचे और एक पॉइंट मैंने जस्ट इसके सामने यहां पर अज्यूम किया है, ठीक है। तो अगर मुझे अलग अलग पॉइंटों का प्रेशर लिखना हो तो किस तरीके से लिखा जाता है, तो यहां पर फ्लूइड के अंदर आप क्या करते हो, या तो वर्टिकली चलते हो या क्या चलते हो, हॉरिजॉन्टली, हॉरिजॉन्टली चलते हो, यानी कि हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में चलते हो। वर्टिकली जब आप चलोगे, वर्टिकली अब जब आप चलोगे तो नीचे जैसे जैसे डेप्थ इंक्रीज होता जाएगा प्रेशर क्या होता जाएगा, इंक्रीज होता जाएगा। मतलब अगर ये पॉइंट वन है और ये पॉइंट क्या है आपका टू है, तो यहां पर टू का जो प्रेशर होगा वो किससे ज्यादा होगा, वन वाले पॉइंट के प्रेशर से क्या होगा, ज्यादा होगा। बात समझ में आई। अगर लेकिन आप हॉरिजॉन्टली चलते हो, इस तरीके से चलते हो, तो अगर ये पॉइंट नंबर थ्री है तो यहां पर जो थ्री का प्रेशर है वो किसके बराबर होगा, वन के प्रेशर के बराबर होगा। तो ध्यान रहे किसी भी स्टेटिक फ्लूइड में, ये फ्लूइड कैसा है, स्टेटिक है, और साथ में इनकम्प्रेसिबल फ्लूइड अगर मैं इसको समझूं कैसा है, इनकम्प्रेसिबल, इनकम्प्रेसिबल फ्लूइड का मतलब समझते हो कि टाइम के साथ जिसकी डेंसिटी या जिसकी डेंसिटी में वेरिएशन नहीं आता हो, डेंसिटी कांस्टेंट रहती हो, वो होता है हमारा इनकम्प्रेसिबल फ्लूइड, है ना। तो अगर कैसे चलते हैं हम, हॉरिजॉन्टल चलते हैं तो प्रेशर में कोई वेरिएशन नहीं आता है। अब आपको प्रेशर की इक्वेशन लिखनी आनी चाहिए। प्रेशर की इक्वेशन लिखनी आनी आती है तो कहीं भी एक किसी एक पर्टिकुलर पॉइंट का प्रेशर अगर आपको गिवन हो और फ्लूइड की डेंसिटी गिवन हो तो आप किसी भी पॉइंट का क्या निकाल सकते हैं, प्रेशर निकाल सकते हैं। तो देखिए कैसे लिखते हैं प्रेशर की इक्वेशन, वो मैं आप लोगों को बता दूं कि अब एक बात बताओ कि डेप्थ में जाते हैं तो प्रेशर इंक्रीज हो रहा है, बढ़ रहा है, तो डेप्थ में जाने पर प्रेशर को आप लिखेंगे पॉजिटिव। कैसा लिखेंगे, पॉजिटिव। और डेप्थ को कम करेंगे मतलब ऊपर की तरफ जाएंगे फ्लूइड में, तब आप उसके प्रेशर को लिखेंगे कैसा, नेगेटिव। कैसा लिखेंगे, नेगेटिव। और due to fluid column, due to fluid column मैंने पिछली क्लास में बता रखा है कि एच हाइट का कोई फ्लूइड कॉलम हो तो उसकी वजह से जो प्रेशर आता है वो कितना आता है, रो जी एच। कितना आता है, रो जी एच। तो इसी को हम फॉलो करते हुए आगे बढ़ेंगे। तो देखिए यहां पर कि अगर सपोज करो ये आपके पास कोई लिक्विड है, ठीक है, इसमें एक मैंने लिक्विड भर दिया और लिक्विड के अंदर मान लो यहां का मुझे प्रेशर गिवन है, ये पॉइंट वन है और यहां का प्रेशर मान लो क्या है, पी वन है। पी वन जो है ये कैसा प्रेशर है, नॉन प्रेशर है। कैसा प्रेशर है, नॉन प्रेशर है। मुझे इस प्रेशर का पता है, लेकिन आपको ऐसे ही कोई रैंडम पॉइंट उठा के दे दिया, जैसे ये पॉइंट टू उठा के दे दिया, तो आप इस पॉइंट टू का प्रेशर कैसे लिखेंगे, पी टू क्या होगा ये आपको बताना है। आई बात समझ में? देखिए अब वैल्यू कुछ भी हो सकती है, मैं तो जनरल फॉर्मेट में आपको बता रहा हूं। आई बात समझ में? बोलिए, क्लियर है सबको? जवाब दें। तो देखिए कैसे लिखेंगे। आप एक काम करें कि जिस पॉइंट पे प्रेशर निकालना है उस पॉइंट के बिल्कुल ठीक ऊपर चले जाएं, ठीक ऊपर चले जाएं। ठीक ऊपर कैसे जाएंगे, जिस पॉइंट से शुरू किया है वहीं से चले जाएं, वन से। तो वन के से यहां पर गए तो ठीक ऊपर गए, ठीक ऊपर जाते हमें एक पॉइंट मिला, इस पॉइंट पे प्रेशर क्या P1 ही होगा? बोलिए। अभी मैंने बताया कि हॉरिजॉन्टली चलेंगे तो प्रेशर में कोई वेरिएशन नहीं आएगा, तो इस पॉइंट पे क्या होगा, प्रेशर P1। अब प्रेशर की इक्वेशन लिखो। अब मैं नीचे आ रहा हूं सर, नीचे नीचे प्रेशर क्या होता है, इंक्रीज होता है, इंक्रीज मतलब ऐड होता है। तो प्रेशर अगर मुझे टू पे लिखना हो तो कैसे लिखूंगा, वन का प्रेशर मुझे नॉन है, प्लस अगर इस फ्लूइड की डेंसिटी मुझे गिवन है तो रो जी और क्या होगा, कितनी डेप्थ में मैं गया, मान लो ये डेप्थ जो है एच है, तो मैं क्या लिख दूंगा, एच लिख दूंगा। आई बात समझ में? कोई डाउट? बोलो, कोई डाउट? लेकिन सर अगर ऐसा होता कि मुझे टू का देता और वन का निकलवाता तो मैं क्या करता? अगर मुझे टू का प्रेशर नॉन होता और वन का निकलवाता तो मैं क्या करता? तो बेटा टू पे आके बैठ जाओ और वन का निकालने के लिए P one is equal to पहले जहां का गिवन है वो लिखो, और अब टू से वन की तरफ जा रहे हैं तो हम कहां जा रहे हैं, ऊपर जा रहे हैं। ऊपर जा रहे हैं मतलब प्रेशर कम होगा, घटेगा, डिक्रीज होगा। तो ऊपर वो जा, जाते समय हमें कैसा लेना है, नेगेटिव लेना है, तो मैं क्या लिख दूंगा, P two minus rho g एच लिख दूंगा। देखिए यहां से इस इक्वेशन से भी वही आ रहा है, P two minus rho g H. तो ये प्रेशर की इक्वेशन अगर आपको लिखनी आती है तो आगे देखिए मैं एक और एक आधा क्वेश्चन करवाऊंगा, वो क्वेश्चन आपसे सोल्व हो जाएगा, ठीक है। तो ये बात थी किसके लिए कि जो प्रेशर है हॉरिजॉन्टली वेरी नहीं करता है, वर्टिकली जाते हैं, डाउनवर्ड जाते हैं तो इंक्रीज होता है, अपवर्ड आते हैं तो डिक्रीज होता है, यानी कि हाइट पर डिपेंड कर रहा है, डेप्थ पर डिपेंड कर रहा है, साथ ही फ्लूइड की डेंसिटी पर डिपेंड कर रहा है, ठीक है। चलिए यहां पर एक स्टेटमेंट लिखा है, उस स्टेटमेंट को भी पढ़ते हैं और उसको भी हम थोड़ा समझने की कोशिश करते हैं। देखिए एक स्टेटमेंट यहां पर लिखा गया है कि hydrostatic pressure does not depend on the amount of the liquid and the shape of the container. Container के शेप पे और उसमें कितने अमाउंट का लिक्विड आया है उसके ऊपर डिपेंड नहीं करता है। तो उसको मैं समझाता हूं। देखिए कि अगर सपोज करो आपको ऐसे आपको ऐसे दो कंटेनर, दो या तीन कंटेनर जैसे भी मैं लेता हूं, मान लो ये कोई कंटेनर आपको दिया गया है और एक कंटेनर आपको दिया गया है कुछ इस तरीके का, ठीक है, और एक कंटेनर आपके पास है कुछ इस तरीके का, ठीक है। तीनों में मैंने ये ग्राउंड के रेस्पेक्ट में तीनों क्या है, सेम लेवल पे है भाई, ग्राउंड पे इनका जो ये सारे के सारे एक ही जगह पे रखे हुए हैं। मतलब सीधी सी बात ये है कि अगर मैं बात करूं तो ये जो इनका बेस है वो सारा एक ही हॉरिजॉन्टल सरफेस पे है, ठीक है। और इसमें मैंने फ्लूइड को फिल किया है, फ्लूइड मैंने फिल किया है सब में सेम लेवल पे, सब में सेम लेवल पे, सेम हाइट पे, ऐसे, ठीक है। तो देखिए इस कंटेनर की बात करें तो इसमें लिक्विड सबसे ज्यादा है, इसमें आपको सबसे कम दिख रहा होगा क्योंकि ये छोटा कंटेनर है, और इसमें इससे थोड़ा ज्यादा दिख रहा होगा। आई बात समझ में? तो अगर मैं यहां पर इस वाले पॉइंट की बात करूं, ये वाला पॉइंट लूं और इसमें ये वाला पॉइंट लूं और इसमें ये वाला पॉइंट लूं, तीन कंटेनर है, इसका पॉइंट मैं वन मान लेता हूं, इसमें पॉइंट मान लेता हूं टू और इसमें पॉइंट मान लेता हूं मैं क्या, थ्री मान लेता हूं। और सब में लिक्विड की जो हाइट है वो सेम है, सेम हाइट तक मैंने लिक्विड फिल कर रखा है, ये भी स्मॉल एच का है। तो अगर मैं P1 की बात करूं तो P1 का प्रेशर क्या आएगा बताइए, यहां का प्रेशर कैसा होगा, P नोट, यहां का प्रेशर भी क्या होगा, एटमॉस्फेरिक प्रेशर P नोट, और यहां का प्रेशर भी क्या होगा, atmospheric pressure P naught. Clear? तो अगर मैं P1 लिखूं तो मैं क्या लिखूंगा सर, आप लिखेंगे P1 P नोट लिखेंगे, साथ में आप क्या लिखेंगे, रो जी एच लिखेंगे। यहां क्या लिखूंगा, यहां भी सर आप वही काम करेंगे, P2 is equal to इसके यहां पर कितना प्रेशर है, एटमॉस्फेरिक प्रेशर P नोट, कितनी डेप्थ पर, H डेप्थ पर आ रहा है, रो अगर फ्लूइड की डेंसिटी है तो रो जी एच, मैं मान रहा हूं कि सब में सेम फ्लूइड है, रो रो और रो, सबकी डेंसिटी सेम है। यहां क्या लिखूंगा बताओ, तो P3 मैं लिखूंगा सर P नोट प्लस में क्या लिखूंगा, रो जी एच। तो सर ये तो हमें क्या नजर आ रहा है कि P1 is equal to P2 is equal to क्या आ रहा है, P3। इसलिए जो पिछला वाला स्टेटमेंट है वो लिखा गया था कि आप कितने भी अमाउंट का क्या कर लो, फ्लूइड ले लो, उससे सेम डेप्थ पे, सेम डेप्थ पे जाओगे तो आपका प्रेशर क्या रहेगा, सेम रहेगा। भले आप किसी भी शेप के कंटेनर में ले लो, उसकी शेप पे भी वो डिपेंड नहीं करता है। क्लियर है? अगर आप ऐसे करते कि सपोज करो ऐसे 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 मान लो ये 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 कोई, इसको हाइड्रोस्टेटिक पैराडॉक्स भी बोलते हैं। अगर ये भी हाइट एच ही है, ये भी हाइट क्या है, एच है, तो उस वाली कंडीशन में इसके बेस पे ये वाला पॉइंट अगर मैं फोर बोलूं तो ये P4 भी आपके पास क्या आएगा बताओ, P नोट प्लस में क्या आएगा, रो जी एच। मतलब हमें इतना बात समझ में आ गया कि किसी भी लिक्विड सरफेस के नीचे अगर कोई पॉइंट है तो उस पॉइंट पर जो प्रेशर है वो किस पर डिपेंड नहीं करता कि कितने अमाउंट का वहां पर फ्लूइड प्रेजेंट है उस पर डिपेंड नहीं करता, वो किस कंटेनर में है उस पर डिपेंड नहीं करता, डिपेंड करता है कि उस पॉइंट की उस सरफेस से वर्टिकल वर्टिकल डेप्थ कितनी है। हाँ गोलू भैया good morning, very good morning. हाँ, उसकी उस सरफेस से वर्टिकल डेप्थ कितनी है उसके ऊपर क्या करता है, डिपेंड करता है। क्लियर है ये पॉइंट? अगर आपको क्लियर हुआ हो तो आगे बढ़े, कमेंट करें सब लोग। चलें आगे, चलिए आगे बढ़ते हैं हम। आगे अगर हम बात करें तो नेक्स्ट जो हमारे पास आ रहा है, क्या आ रहा है, हाइड्रोस्टेटिक प्रेशर किस पे डिपेंड करता है। वो अभी अभी मैंने बताया कि अगर मैं हाइड्रोस्टेटिक प्रेशर किसी लिक्विड की सरफेस के नीचे लिखता हूं तो वो मैं लिखता हूं कि atmospheric pressure P naught plus rho g H. तो किस पे, डेंसिटी पे और डेप्थ पे और आपके ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन जी पे, क्योंकि एटमॉस्फेरिक प्रेशर किसी भी जगह पे क्या रहेगा, सेम मान के चलते हैं हम। वैसे एनवायरनमेंट अगर चेंज होता रहता है तो वहां पर एटमॉस्फेरिक प्रेशर क्या हो सकता है, चेंज भी हो सकता है। ठीक है, हाँ, तो इन तीन चीजों पे ये डिपेंड कर रहा है। नेक्स्ट आता है बैरोमीटर या टोरिसेली एक्सपेरिमेंट। बैरोमीटर क्या होता है? सबसे पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि बैरोमीटर क्या होता है। तो बैरोमीटर एक डिवाइस है, एक डिवाइस है जिसका यूज करते हैं हम किसके लिए, किसके लिए यूज करते हैं, एटमॉस्फेरिक प्रेशर को मेजर करने के लिए। किसको मेजर करने के लिए? एटमॉस्फेरिक प्रेशर को मेजर करने के लिए। आई बात समझ में सबको? तो barometer is used to measure the atmospheric pressure. कैसे प्रेशर मेजर होता है? टोरिसेली एक्सपेरिमेंट भी इसको बोलते हैं। टोरिसेली ने किया क्या था, देखिए वो मैं समझाता हूं कि कैसे ये एटमॉस्फेरिक प्रेशर को मेजर करता है। उसके पीछे का कंसेप्ट भी आप सीख लें तो दिक्कत नहीं होगी आपको। कि उन्होंने क्या किया, एक कंटेनर लिया और कंटेनर में मरकरी को फिल कर दिया। किसको फिल किया? मरकरी को फिल किया और एक ट्यूब ले ली। क्या ले ली? ट्यूब, कांच की ट्यूब ली और उस ट्यूब को मरकरी से पूरा का पूरा भर लिया। किससे भर लिया? मरकरी से पूरा का पूरा भर लिया, और पूरा सा पूरा का पूरा भर के नीचे से उसका क्या कर लिया, नीचे हाथ लगा के और मरकरी में डुबो के और हाथ को वहां से छोड़ दिया। मतलब कुछ इस तरीके से, देखिए मैं समझा देता हूं आपको। इस तरीके से एक ट्यूब ली और ट्यूब में भी मरकरी भर दी, ठीक है, यहां पर तो मरकरी थी ही, ये एच जी है आपका, और इसमें सब जगह मरकरी भरी हुई थी, और इन्होंने इसको अंदर ले जाके छोड़ा। जैसे ही छोड़ा उन्होंने देखा कि ये जो ट्यूब है, इस ट्यूब में से मरकरी नीचे की तरफ मूव करने लग गया और एक पर्टिकुलर, एक पर्टिकुलर हाइट पे आके रुक गया। यहां पर, यहां मान लेते हैं कि जो मरकरी कंटेनर में है उसकी सरफेस से स्मॉल एच हाइट में मान लेता हूं, इस हाइट पे आके ये क्या हो गया, रुक गया। ठीक है, क्या हो गया, रुक गया। तो ऐसा क्यों हुआ होगा, थोड़ा सा सोच के देखें आप, ऐसा क्यों हुआ होगा। ऐसा इसलिए हुआ होगा कि सर यहां पर अगर मैं बात करूं इस पॉइंट की, तो यहां पर क्या रहा होगा, एटमॉस्फेरिक प्रेशर रहा होगा पी नोट। बोलिए क्या रहा होगा, एटमॉस्फेरिक प्रेशर रहा होगा पी नोट। और अगर मैं इससे थोड़ा सा डेप्थ में जाता हूं, थोड़ा सा डेप्थ में जाता हूं, तो यहां पर भी कोई प्रेशर आएगा पी। और अगर इसी के लेवल पे अगर मैं यहां पर आता हूं तो मैंने कहा कि फ्लूइड में हॉरिजॉन्टल चलने से किसमें, हाँ Pankaj Singh very good morning, very good morning, सबको गुड मॉर्निंग। हॉरिजॉन्टली चलने से उसके प्रेशर में वेरिएशन नहीं आता है। तो यहां पर हम बात करें तो यहां का प्रेशर भी क्या रहा होगा, पी। अब मैं वापस ऊपर चढ़ता हूं तो देखिए मैंने थोड़ी देर पहले बताया था, मैं नीचे आया, प्रेशर जितना इंक्रीज हुआ, यहां से वापस गया तो प्रेशर उतना ही क्या हो गया, डिक्रीज हो गया। तो इस वाले पॉइंट का प्रेशर फिर से क्या आ गया आपका, पी नोट आ गया नहीं आ गया। अब प्रेशर इधर पी नोट आ रहा है इस पॉइंट पे, इस पॉइंट पे देखिए मैं बाहर बनाता हूं, इस पॉइंट पे अगर प्रेशर पी नोट आ रहा है, अगर इस मरकरी, इस ट्यूब का एरिया अगर ए है तो इधर से फोर्स कितना लग रहा होगा, पी नोट इंटू में ए लग रहा होगा, बोलिए। और अगर ये जो मरकरी है, ये जो मरकरी है उसका वेट अगर इस फोर्स से बैलेंस है तभी तो ये यहां पर रुका होगा, इक्विलिब्रियम में रुका होगा। बोलिए। मैं आपकी कोचिंग में आया था तब आपकी कोचिंग में NDA का ओनली फॉर स्टूडेंट। हाँ देखिए अभी जो बैच चल रहे हैं उसके अकॉर्डिंग हो सकता है आप किसी बैच में गए होंगे, ठीक है, कोई नहीं, आप यहां से ज्वाइन करें, यहां से रोज क्लास ले सकते हैं, ठीक है। देखिए हाँ यहां से देखिए ये हाइट क्या है आपकी, एच हाइट है, ठीक है। तो ये जो मरकरी इसमें भरी हुई है उसमें कोई ना कोई वेट होगा, ये वेट किससे बैलेंस रहा होगा, किससे बैलेंस रहा होगा बताइए, इस नीचे से लगने वाले फोर्स की वजह से। वो फोर्स किससे आया होगा, इस प्रेशर से, तो पी नोट इंटू ए। तो ये इस किससे बैलेंस रहा होगा, मरकरी के, मरकरी का वेट किससे, पी नोट इंटू ए से। तो अब यहां से अगर मैं मरकरी का मास लिखना चाहता हूं तो मैं क्या लिखूंगा, P naught into A is equal to rho, rho V, M is equal to क्या होता है, रो वी। वी क्या होता है, एरिया इंटू कितनी हाइट, एरिया अगर मैंने इसका क्रॉस सेक्शन एरिया क्या लिया ए, तो कितनी लेंथ तक आ रहा है मरकरी, एच लेंथ तक, तो ए इंटू एच और साथ में मल्टीप्लाई में हो जाएगा जी। तो यहां से देखिए ए से ए कैंसिल हो गया, तो ये एटमॉस्फेरिक प्रेशर आ गया रो जी एच। तो इस तरीके से टोरिसेली ने एक एक्सपेरिमेंट किया और मैथमेटिक्स को सोल्व किया। सोल्व करने पर उन्होंने देखा कि जो एटमॉस्फेरिक प्रेशर आता है वो किसके बराबर आता है, रो जी एच के बराबर। और इस एच को स्केल से मेजर किया तो उन्होंने देखा कि ये 76 सेंटीमीटर के बराबर आ रहा था, यानी कि वन एटमॉस्फेरिक प्रेशर जो हम लिखूं तो वो किसके बराबर आया, 76 सेंटीमीटर, सेंटीमीटर ऑफ एचजी लिखा जा सकता है, या 760 mm ऑफ क्या लिखा जा सकता है, एचजी लिखा जा सकता है। और यहीं पर उन्होंने वन टोर के बारे में भी बताया कि इसकी यूनिट को हम टोर भी लिखते हैं, और वन टोर जो होता है वन एम एम ऑफ एचजी होता है, यानी कि वन एटमॉस्फेरिक प्रेशर को अगर मैं लिखना चाहूं तो वो किसके बराबर हो गया, 760 टोर के बराबर हो गया। आई बात समझ में? तो ये भी आप लोग ध्यान में रखेंगे कि वन एटीएम जो है टोर में अगर लिखा जाए तो वो किसके बराबर होता है, 760 टोर के बराबर होता है। तो इस तरीके से टोरिसेली ने एक्सपेरिमेंट किया और बताया कि हम किससे, बैरोमीटर से एटमॉस्फेरिक प्रेशर को मेजर कर सकते हैं। क्लियर? अब यहां सवाल आता है कि सर टोरिसेली ने अपने एक्सपेरिमेंट के अंदर, अपने एक्सपेरिमेंट के अंदर क्या मरकरी ही क्यों यूज किया, उसकी जगह पानी क्यों नहीं यूज किया, क्योंकि वो भी तो फ्लूइड है, वो भी क्या कर सकता है, किसी ना किसी हाइट तक रुक सकता है, बिल्कुल किया जा सकता है। लेकिन वाटर के साथ हुआ क्या, वाटर के साथ हुआ क्या वो मैं बता देता हूं आप लोगों को कि जब इन्होंने वाटर यूज किया, मान लो मैं अगर मैं यहां पर वाटर यूज करता किसके अंदर, इस कंटेनर में, ठीक है, इस कंटेनर में मैं अगर क्या यूज करूं, पानी को यूज करूं, और ये मैं अगर क्या ले लूं, ग्लास ट्यूब ले लूं, तो ये तो हमने पता कर ही लिया है कि एटमॉस्फेरिक प्रेशर पी नोट जो आ रहा है वो कितने आ रहा है, वन एटीएम के बराबर आ रहा है, जिसको मैं टेन की पावर फाइव पास्कल के बराबर भी लिखता हूं। और ये किसके बराबर होता है, rho into G into H के बराबर। बोलिए, अब अगर मैं वाटर को यूज करता तो एच कुछ और होता, क्योंकि फ्लूइड पे डिपेंड करेगी ना हाइट, तो फ्लूइड पे डिपेंड करेगी। तो अब मैं अगर वो हाइट निकालना चाहूं तो टेन की power five is equal to density पानी की कितनी होती है, वन थाउजेंड, जी टेन ले लेता हूं और यहां पर लिख देता हूं मैं एच। तो जैसे ही मैंने एच यहां पर निकाला तो अप्रोक्स ये कि, आ, किसके बराबर आ रहा है, टेन मीटर के बराबर आ रहा है। तो ये तो आप समझ गए होंगे अब इसको देख के कि अगर मुझे ये एक्सपेरिमेंट पानी के साथ करना हो, वाटर के साथ करना हो, तो मुझे इतनी बड़ी ट्यूब लेनी पड़ेगी, मतलब दस मीटर से भी लंबी ट्यूब लेनी पड़ेगी। लेनी पड़ेगी कि नहीं लेनी पड़ेगी बोलिए? क्या किसी जगह अगर मैं एनवायरमेंटल या फिर एटमॉस्फेरिक प्रेशर को अगर मैं मेजर करने जा रहा हूं और मुझे टोरिसेली का जो एक्सपेरिमेंटल सेटअप चाहिए तो वहां पर मैं एक दस मीटर से लंबी कांच की नली को लेके जाऊं वहां पर, बोलिए क्या वो मेरे लिए कन्वीनियंस है? नहीं ना, वो टूट सकती है, कुछ भी हो सकता है। और दस मीटर लंबी कांच की ट्यूब को ले जाने के लिए आपको अलग से अपने व्हीकल वगैरह का जुगाड़ वगैरह करना पड़ेगा, कई सारी समस्याएं आती हैं। और साथ ही एक और दूसरी समस्या है, पहली समस्या तो ये कि हमें लंबी हाइट की कांच की ट्यूब चाहिए, तो इसलिए हम वाटर यूज नहीं करते। दूसरा जो रीजन है कि वाटर जो है, वाटर जो है वो स्टिक करता है किसके साथ, स्टिकी नेचर का होता है, मतलब वाटर कांच के साथ चिपक जाता है। लेकिन मरकरी के साथ ऐसा नहीं है, एचजी है नॉन स्टिक होती है, वो किसके साथ, कांच के साथ चिपकती नहीं है, तो आसानी से ऊपर चढ़ती है और वापस भी नीचे आ जाती है, या फिर कहीं पर वाटर की क्वांटिटी जो है वो ग्लास के साथ चिपकी हुई नहीं रहती है। तो ऐसे दो रीजन है जिसकी वजह से हम बैरोमीटर के अंदर वाटर की जगह क्या यूज करते हैं, एचजी को ही यूज करते हैं। ठीक है, चले आगे, आगे बढ़ते हैं। आगे देखिए, ये तो मैं बता चुका हूं, water is not use in the barometer because the first one is H is equal to approx ten metre, जो कि कन्वीनियंस नहीं है हमारे लिए। ठीक है, नंबर दो कि एच जी जो है वो कैसा होता है, नॉन स्टिक होता है, वो चिपकता नहीं है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, एक और इंस्ट्रूमेंट जिसको हम बोलते हैं Manometer. क्या बोलते हैं, Manometer. ठीक है, तो देखिए Manometer क्या होता है बेटा, Manometer क्या होता है? Manometer measure the gauge pressure. Manometer जो है वो गेज प्रेशर को मेजर करता है, या फिर कई बार हम ये भी बोल देते हैं कि measure the unknown the pressure of pressure of unknown gas in the container. ठीक है, किसी भी कंटेनर के अंदर कोई अगर गैस फिल कर रखी हो तो उस कंटेनर के अंदर उस का गैस के गैस का कितना प्रेशर है वो हम क्या कर सकते हैं, Manometer से पता कर सकते हैं। और साथ ही गेज प्रेशर भी हम मेजर कर सकते हैं। ठीक है, आई बात समझ में? तो देखिए कैसे Manometer यूज होता है। मान लो ये कोई कंटेनर है, और इसके अंदर भरी हुई है गैस। और Manometer जनरली एक यूट्यूब मीटर होता है, यू शेप्ड ट्यूब होती है इसके अंदर इस तरीके से, ठीक है। तो ये आपका कंटेनर हो गया, ये आपका क्या हो गया, कंटेनर हो गया, जिसके अंदर क्या भरी हुई है, गैस भरी हुई है, ठीक है। क्या भरी हुई है, गैस। और इस Manometer की जो यू ट्यूब होती है, यू शेप की जो ट्यूब होती है, उसके अंदर फ्लूइड भरा होता है, जिसको मैनोमेट्रिक फ्लूइड बोलते हैं। क्या भरा होता है, फ्लूइड भरा होता है, जिसको मैनोमेट्रिक फ्लूइड बोलते हैं, ठीक है। तो अब यहां पर गैस भरी हुई है और इसको मैं यहां से कनेक्ट कर दूंगा, किसके साथ, इस चैम्बर के साथ कनेक्ट कर दूंगा। कनेक्ट करते ही ये जो गैस है वो इधर से ट्रांसफर होना शुरू हो जाएगी, वो गैस इधर से ट्रांसफर होना शुरू हो जाएगी और यहां पर इस लिक्विड पे आके क्या लगाएगी, प्रेशर लगाएगी। तो यहां पर जो प्रेशर आएगा वो किसकी वजह से आएगा, गैस की वजह से ही तो आएगा। तो मैं इसको pressure of gas P gas लिख सकता हूं। यहां से ये जो है ट्यूब जो रहती है वो ओपन रहती है, ओपन रहने की वजह से इस पॉइंट पर जो प्रेशर आता है वो क्या आता है आपका, एटमॉस्फेरिक प्रेशर, पी नोट। क्या आता है, एटमॉस्फेरिक प्रेशर। आई बात समझ में? अमनदीप चौधरी सत श्री अकाल। ये पी नोट हो गया आपका एटमॉस्फेरिक प्रेशर। अब मुझे तो पी गैस पता करना है, तो थोड़ी देर पहले देखिए मैंने जो डिस्कशन किया था उसमें मैंने क्या कहा था कि किसी भी फ्लूइड में अगर आप डाउनवर्ड आते हो, मतलब डेप्थ को इंक्रीज करते हो, है ना, फ्लूइड के अंदर घुसते हो, तो आपका प्रेशर क्या होता है, इंक्रीज होता है। जब आप फ्लूइड में हॉरिजॉन्टल चलते हो तो प्रेशर आपका क्या रहता है, कांस्टेंट रहता है, ठीक है। जब आप फ्लूइड में ऊपर की तरफ बढ़ते हो तो एच को, डेप्थ को आप क्या कर रहे हो, डिक्रीज कर रहे हो, डेप्थ को आप क्या कर रहे हो, डिक्रीज कर रहे हो, तो उस वाली कंडीशन में आपका प्रेशर क्या होता है, डिक्रीज होता है, ठीक है। बस उसी को यूज करके देखिए Manometer की मैं एक क्वेश्चन लिखूंगा यहां पर और आपके पास पी गैस आ जाएगा। कैसे लिखते हैं वो समझेंगे आप सब लोग। देखिए मुझे इस पॉइंट से शुरू करना है, तो इस पॉइंट का प्रेशर कितना, पी गैस, मैंने लिखा पी गैस। आई बात समझ में? और मैं यहां पर नीचे कुछ डेप्थ पे आया, मान लेता हूं कि ये जो डेप्थ है कोई एक्स डेप्थ है, एक्स डेप्थ पे मैं आया, ठीक है। तो वापस प्रेशर बढ़ा होगा कितना, रो जी एक्स। अगर मैनोमेट्रिक फ्लूइड का डेंसिटी अगर मैं रो एम लिख दूं तो रो एम जी एक्स बढ़ा होगा। अब मैं हॉरिजॉन्टली चला होगा तो वही प्रेशर रहा होगा, वापस उतनी ही एक्स हाइट पर आया होगा तो वापस से उतना ही प्रेशर डिक्रीज हो गया होगा, मतलब यहां का आके वापस आपको क्या मिल गया होगा, पी गैस मिल गया होगा।
बोलिए, समझ पाए मेरी बात ये? चलो इक्वेशन में बताता हूं। यहां का लिखा पी गैस, फिर क्या लिखूंगा, नीचे जा रहा हूं सर ऐड होगा रो ऑफ रो एम जी और एक्स, फिर मैं हॉरिजॉन्टल चलूंगा सर कोई चेंज नहीं आएगा, ये का ये प्रेशर रहेगा, तो मैंने छेड़ा ही नहीं इसको। फिर मैं सर ऊपर जाऊंगा तो प्रेशर डिक्रीज होगा, कितना, रो एम जी और कितना ऊपर गया एक्स। तो देखिए वापस से ये कट जाएगा कि नहीं कट जाएगा, तो हम इसको लिखेंगे नहीं, बस हम मन ही मन में ये इक्वेशन चलाएंगे कि यहां से मैं नीचे आया, प्रेशर बढ़ा, सेम रहा, फिर उतना ही घट गया, मतलब वापस यहां पर प्रेशर कितना आ गया, पी गैस। या फिर इस पे आ जाओ कि हॉरिजॉन्टल जब मैं जाऊंगा एकदम तो वहां पर प्रेशर क्या क्या रहेगा, सेम रहेगा, तो यहां का भी रहेगा पी गैस। अब मैं ऊपर की तरफ बढ़ता हूं, ऊपर मान लो मैं एच हाइट तक बढ़ा, तो अब क्या लिखा जाएगा सर, ऊपर बढ़ रहे हो प्रेशर डिक्रीज, डिक्रीज मतलब माइनस रो एम और क्या लिखूंगा जी और कितना एच, बोलिए। और फिर ये डिक्रीज होके यहां का प्रेशर मिल गया, ये प्रेशर कहां का मिला मुझे, यहां का, और यहां का प्रेशर किसके बराबर है, पी नोट के बराबर। तो यहां से रो गैस जो, सॉरी पी गैस जो आ गया आपका, कितना आ गया बताओ sir, P naught plus rho M G H आ गया। इस तरीके से इक्वेशन आपको लिखी, लिखनी आनी चाहिए, ठीक है। आई बात समझ में? कोई डाउट हो तो बताएं। सर गेज प्रेशर कैसे मेजर होता है? मैंने कहा था कि जो एक्चुअल प्रेशर आता है, एक्चुअल प्रेशर यहां का कितना है, पी गैस, उस एक्चुअल प्रेशर में से एटमॉस्फेरिक प्रेशर को सब्ट्रैक्ट कर दिया जाए तो दोनों तरफ एटमॉस्फेरिक प्रेशर पी नोट को सब्ट्रैक्ट सब्ट्रैक्ट करूंगा तो इधर क्या आ जाएगा, पी गेज आ जाएगा। पी गेज जो आएगा वो क्या आएगा, पी गैस माइनस में पी नोट, पी नोट इधर आ गया, या यूं समझो कि दोनों तरफ से सब्ट्रैक्ट कर दिया और इज इक्वल टू क्या आ गया, rho M into G into H. तो Manometer से गेज प्रेशर भी मेजर कर सकते हैं और आप एक्चुअल प्रेशर गैस का किसी कंटेनर के अंदर कोई गैस भरी हो तो उसका प्रेशर भी आप क्या कर सकते हैं, मेजर कर सकते हैं। क्लियर? कोई डाउट हो तो बताओ भाई इसके अंदर। आगे बढ़ते हैं इसी में हम। ये देखिए न्यूमेरिकल जब आते हैं, क्वेश्चन आते हैं तो वहां पर बहुत काम की चीजें हैं ये, ठीक है। हाँ, ये कंसेप्ट है, सीखने हैं आपको। ये प्रेशर की इक्वेशन कैसे लगाते हैं सर, कैसे यहां से शुरू होते हैं और यहां पर आके खत्म कर देते हैं, ठीक है, कैसे ये इक्वेशन लिखते हैं, ये लिखनी आ गई तो फिर न्यूमेरिकल की फॉर्म में आपको क्वेश्चन गिवन होगा तो आप वहां पर भी इक्वेशन यूज करके डेटा पुट करके आप क्या कर सकते हैं, किसी भी पॉइंट का प्रेशर का मेजर कर सकते हैं। चलिए आगे बढ़े। आगे देखिए एक क्वेश्चन मैं करवाना चाह रहा था, क्वेश्चन पूरा मैंने लिखा नहीं है, इस क्वेश्चन को थोड़ा सा समझेंगे आप लोग। इस क्वेश्चन को देखें ध्यान से कि अगर सपोज करो ये आपके पास एक यूट्यूब है और इस यूट्यूब के अंदर, यू शेप ट्यूब जो है इसके अंदर मैंने दो फ्लूइड भरे हैं, अलग कलर ले लेता हूं मैं, दो फ्लूइड भरे हैं मैंने, मान लो एक फ्लूइड मैंने ये भर दिया, ठीक है, और इसकी डेंसिटी कितनी है, रो वन है, कितनी है, रो वन। और दूसरा फ्लूइड मैंने एक और फ्लूइड ले लिया, इस फ्लूइड में मैंने इस फ्लूइड को भी मैंने इसमें इसके अंदर फिल किया और इसकी डेंसिटी मैंने अज्यूम कर ली, मान लो इसकी डेंसिटी कितनी है, रो टू है, ठीक है। अब ग्राउंड से ये जो फ्लूइड है इसकी हाइट मैं मान लेता हूं कि स्मॉल एच है, और इसको मैंने फ्लूइड को फिल किया है, दूसरे वाले फ्लूइड को मान लेता हूं कि कुछ एक्स्ट्रा हाइट है इसकी, तो मैं मान लेता हूं कि मान लो ये three H, three times of इसकी हाइट है, ठीक है, डायग्राम में नहीं दिख रही होगी वैसे, लेकिन मान लेते हैं कि ये कितनी है, थ्री टाइम्स ऑफ इसकी हाइट है। अब आपको बताना है, अब आपको बताना है कि इस रो वन एंड रो टू में क्या रिलेशन है। रिलेशन बताना है आपको किसके बीच, कि कौन बड़ा कौन छोटा या फिर कौन किसका कितना गुना है, ये आपको क्या करना है, बताना है। तो आप कैसे बताएंगे बताओ। अभी मैंने बताया कि सर प्रेशर की इक्वेशन लिख देंगे, कैसे लिखेंगे कि यहां पर देखिए, यहां पर ये क्या है, ओपन है, यहां से भी क्या है, ओपन है, ओपन है तो कहां पर, एटमॉस्फेयर में, एटमॉस्फेयर में ओपन है तो यहां पर इस वाले पॉइंट पर कौन सा प्रेशर आएगा, एटमॉस्फेरिक प्रेशर। एटमॉस्फेरिक प्रेशर को मैं मान लेता हूं कि ये आ रहा है पी नोट। ऐसे इधर से भी ओपन है तो यहां का प्रेशर भी क्या आएगा, एटमॉस्फेरिक प्रेशर आएगा, क्या आएगा, पी नोट। तो यहां से चलते हुए यहां तक हम खत्म कर देंगे किसकी इक्वेशन को, प्रेशर की इक्वेशन को। तो चलिए यहां से शुरू करिए, मैं यहां से लिखना चालू करता हूं। तो पहले उस पॉइंट पे मैंने लिखा, क्या लिखा, P naught, sir pressure P naught है। नीचे जाएंगे, जैसे ही फ्लूइड में किसी डेप्थ पे जाते हैं तो डेप्थ पे जाने से फ्लूइड की वजह से प्रेशर बढ़ता है। तो इस वाले पॉइंट पे जैसे ही मैं आऊंगा इसके बॉटम पे, तो इसकी एच हाइट की वजह से प्रेशर इंक्रीज हो जाएगा और वो कितना हो जाएगा, यहां की डेंसिटी कितनी है, रो वन, तो क्या हो जाएगा बताइए, ऐड करो क्योंकि इंक्रीज हो रहा है, तो रो वन और जी इंटू कितनी हाइट पे गया है, ये कितनी डेप्थ पे गया है, एच डेप्थ पे। अब मैं चलता हूं इधर वापस आता हूं हॉरिजॉन्टल। तो मैंने कहा था कि हॉरिजॉन्टल जब हम चलेंगे किसी भी फ्लूइड में तो प्रेशर में कोई वेरिएशन नहीं आता है, तो यहां का प्रेशर भी यही रहेगा, सेम रहेगा, P naught plus rho one G H. अब मैं क्या कर रहा हूं, ऊपर की तरफ जा रहा हूं। अब ऊपर जा रहा हूं तो फ्लूइड का कॉलम डिक्रीज होता जा रहा है, बोलिए फ्लूइड का कॉलम क्या होता रहा है, डिक्रीज। अगर फ्लूइड का कॉलम डिक्रीज हुआ तो प्रेशर क्या होगा, डिक्रीज होगा। मतलब जब मैं नीचे आ रहा हूं प्रेशर बढ़ रहा है, ऐड हो रहा है, लेकिन जब मैं ऊपर जा रहा हूं प्रेशर क्या हो रहा है, ऊपर जा रहा हूं तो प्रेशर डिक्रीज हो रहा है। तो किसका साइन लगाऊं बताओ, माइनस का। तो माइनस, यहां की डेंसिटी कितनी है, रो टू और जी, और कितनी हाइट पे सर, थ्री एच हाइट पे। अब ये जो मैं यहां पहुंचा थ्री एच हाइट, जैसे ही मैं ऊपर चला गया तो इस पॉइंट पे पहुंचा, तो ये जो पूरा प्रेशर लिखा मैंने इसी पॉइंट पर, इसी पॉइंट का लिखा, और इस पॉइंट पे प्रेशर कितना आ रहा है, किसके बराबर आ रहा है, पी नोट के बराबर। तो ये लिख दिया मैंने पी नोट। क्लियर। बस ये प्रेशर की इक्वेशन अगर आपको लिखनी आ गई तो अब बस इसको सोल्व करना है। पी नोट से ये पी नोट क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा। तो इधर से इधर से रो वन जी एच, ये तो इधर रह जाएगा, ये माइनस वाला उधर लेके जाओ तो क्या आ जाएगा रो टू जी इंटू में क्या आ गया थ्री एच। अब जी से जी भी क्या हो गया कैंसिल, तो एच से एच भी यहां पर कैंसिल कर सकते हैं, तो यहां से देखिए रो वन जो आ गया थ्री टाइम्स ऑफ आ गया रो टू। तो अब यहां से रिलेशन आ गया हमारे पास कि पहले वाले जो फ्लूइड की डेंसिटी है दूसरे वाले फ्लूइड की थ्री टाइम्स है, मतलब रो वन जो है वो बड़ी है किससे, रो टू से, है ना। और साथ ही एक और चीज हमें यहां पर देखने को मिली कि जिस फ्लूइड की डेंसिटी ज्यादा होती है उसका कॉलम क्या होता है, छोटा होता है। देखिए ये थ्री एच हाइट मैंने लिया था, बोलो, और ये क्या लिया है मैंने, छोटा लिया है। तो ये भी हम यहां पर बोल सकते हैं कि जिसकी डेंसिटी ज्यादा होगी उसका कॉलम यूट्यूब Manometer में या ये जो यू शेप्ड आपकी नली है उसमें उसकी हाइट क्या रहेगी, कम रहेगी। तो आप डायरेक्ट आंसर दे सकते हैं। अगर यही रिलेशन अगर आपको ऑब्जेक्टिव में पूछा होता कि कौन बड़ा कौन छोटा, किसकी डेंसिटी बड़ी और किसकी डेंसिटी छोटी, तो अब हमें पता लग गया कि जिसका कॉलम छोटा उसकी डेंसिटी क्या होगी, ज्यादा। तो हम बोल देंगे कि जो आपका रो वन है वो बड़ा हो जाएगा किससे, रो टू से। क्लियर, सवाल समझ में आया? बोलिए। तो चलें आगे, अब कोई डाउट हो तो बताएं, कमेंट करें। चलिए एक और देखिए, यहां पर मैंने छोटा सा स्ट्रक्चर बनाया और इस स्ट्रक्चर में मैं क्या समझाना चाहता हूं कि आपका जो बैरोमीटर है उसको थोड़ा सा अगर इंक्लाइन कर दिया जाए, क्या कर दिया जाए, इंक्लाइन कर दिया जाए, तो क्या होने वाला है, तो क्या होने वाला है। तो समझे यहां पर इसकी कहानी मैं समझाता हूं कि बेटा अगर मैंने ये यूट्यूब एक सॉरी एक मैंने ट्यूब ली है, इसमें मैंने कोई फ्लूइड भरा, फ्लूइड का कॉलम एच हाइट तक जा रहा है। कितनी हाइट तक जा रहा है, एच हाइट तक। मैंने इसको थोड़ा सा टिल्ट कर दिया, मतलब ये जो वर्टिकल है, वर्टिकल के साथ कितने एंगल पे, मान लो कोई थीटा एंगल से मैंने इसको टिल्ट कर दिया। टिल्ट करते ही इसके अंदर जो फ्लूइड है वो तो फ्लूइड तो रहेगा ही। अब ये फ्लूइड का राइज इस ट्यूब के अंदर कुछ अलग लेंथ तक होगा। ये एच एल जो है नोट इक्वल टू एच होगी आपकी। आई बात समझ में? एल जो है नोट इक्वल टू क्या होगी, एच होगी, ये ध्यान रखेंगे। लेकिन वर्टिकल हाइट सेम रहेगी, ये आपकी एच ही रहेगी। मतलब मैं लिख सकता हूं कि always vertical height, vertical height remains same. आप चाहे इसको टिल्ट करो चाहे सीधा खड़ा रखो, ये जो दो पॉइंट है फ्लूइड के सरफेस के, एक तो फ्लूइड के सरफेस का और एक बॉटम का, ये उनकी इन दोनों के बीच की जो वर्टिकल हाइट है वो क्या रहेगी, सेम रहेगी। वो क्या रहेगी, सेम रहेगी। जब वर्टिकल हाइट सेम रहेगी, वर्टिकल हाइट सेम रहेगी, तो अगर मुझे इस पॉइंट का प्रेशर लिखना हो तो मैं क्या लिखूंगा, P is equal to अब मैं मान लेता हूं कि यहां का प्रेशर जो है वो पी नोट है, एटमॉस्फेरिक प्रेशर, तो यहां भी क्या ही आने वाला है, पी नोट ही आने वाला है, क्योंकि यहां से ये क्या है, ओपन है। तो यहां का लिखा जाएगा sir P naught plus rho g H. अगर मैं इसमें लिखूं तो मैंने कहा था कि शेप पे और साइज पे इन पे सब पे डिपेंड नहीं करता है, कैसे भी हो आपका प्रेशर डिफरेंस जो है वो सिर्फ वर्टिकल हाइट पे डिपेंड करता है। तो इस वाले पॉइंट का भी मैं प्रेशर लिखूंगा तो P is equal to आपके पास क्या आएगा, P naught plus rho g H आ जाएगा। या फिर P नोट को इधर ले आऊं तो डेल्टा P जो आएगा वो क्या आ जाएगा, रो जी एच। अगर यहां भी मैं डेल्टा P लिखूं तो वो क्या आएगा आपका, रो जी एच। तो आप बोल सकते हैं कि डेल्टा P, जिसको मैं क्या बोलता हूं, pressure difference, pressure difference between two points into the fluid, है ना, into the fluid depends depends only on only on vertical height या वर्टिकल डिफरेंस, वर्टिकल डिफरेंस बोल सकते हैं इनके बीच, vertical height between the points, उन दो पॉइंटों के बीच की वर्टिकल हाइट के डिफरेंस, वर्टिकल हाइट पर क्या करता है, डिपेंड करता है। सर ये एल क्या होगी, एल क्या होगी, तो इसको तो मैं निकाल सकता हूं कैसे कि बेटा ये जो एंगल थीटा है तो ये एंगल भी क्या हो जाएगा, थीटा, क्योंकि यहां से जेड बन रहा है, कौन सा अल्टरनेटिंग एंगल हो गया, तो मुझे एच पता है, इधर से एच पता है ना, ये क्या है आपके पास नॉन है, आपको पता है कि कितनी हाइट तक गया, स्केल से आप इसको मेजर कर सकते हो, तो मुझे एच पता है, तो यहां से क्या निकाला जाए बताओ, ये थीटा के सामने कौन होता है, परपेंडिकुलर, ये क्या होता है, बेस, तो base upon hypotenuse is equal to हम क्या लिखते हैं, कोस थीटा। तो बेस कितना आ रहा है यहां पर, बेस कितना आ रहा है, एच अपॉन में ये आ गया एल। तो ये जो इंक्लाइंड लेंथ आएगी कि इस ट्यूब के अंदर कितनी लेंथ तक ये वाटर चढ़ेगा, पानी चढ़ेगा या फ्लूइड चढ़ेगा, तो वो होगी L is equal to H upon में कॉस ऑफ थीटा। तो देखिए मैंने प्रूफ करके भी बता दिया, लेकिन हाँ यार ये ध्यान रखें कि दोनों पॉइंटों के बीच सरफेस से बॉटम, सरफेस से बॉटम, इनके बीच जो प्रेशर डिफरेंस आएगा वो सेम रहेगा, क्योंकि प्रेशर डिफरेंस सिर्फ और सिर्फ डिपेंड कर रहा है किस पर, इनकी वर्टिकल हाइट के, के ऊपर डिपेंड कर रहा है, ना कि इस फ्लूइड की लेंथ पे डिपेंड कर रहा है। क्लियर? बोले कोई डाउट हो तो बताएं, अदरवाइज आगे बढ़ते हैं। आगे देखिए पास्कल्स लॉ आया है आपके सामने। पास्कल्स लॉ क्या बोलता है कि अगर हम क्या करें, पास्कल्स लॉ बोलता है कि अगर किसी कंटेनर में फ्लूइड को फिल कर दिया जाए या कहीं भी अगर फ्लूइड है, फ्लूइड प्रेजेंट है, और इस पॉइंट पर इस पॉइंट पर अगर प्रेशर P है, ठीक है, मान लो ये H डेप्थ पे है, इस पॉइंट पर अगर प्रेशर क्या है, P है, तो अगर मैं यहां का प्रेशर, जो कि मैं मान लेता हूं P नोट है, एटमॉस्फेरिक प्रेशर है, इसमें अगर मैं जितना चेंज करूंगा, इसमें मान लो मैंने इंक्रीमेंट किया डेल्टा P का, मैंने डेल्टा P से इसको इंक्रीज कर दिया, तो इस पॉइंट पर भी प्रेशर कितने से इंक्रीज हो जाएगा, डेल्टा P से। तो पास्कल लॉ यही कहता है कि जब according to Pascal law the external pressure applied on an enclosed liquid, ये एनक्लोज्ड लिक्विड हो गया, एक liquid does not get absorbed, ये अब्जॉर्ब नहीं होता है, एंड इज यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड, और ये यूनिफॉर्मली क्या हो जाता है, आगे तक ट्रांसफर हो जाता है, डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है। मतलब डेल्टा पी यहां लगाया तो यहां तक डेल्टा पी पहुंचेगा, ठीक है। यही प्रेशर अगर मान लो यहां का प्रेशर पी डैश है, बॉटम का पी डैश है, तो अब अगर इधर डेल्टा पी इंक्रीज किया है तो यहां का प्रेशर भी उतने से ही क्या हो जाएगा, इंक्रीज हो जाएगा। अगर यहां का प्रेशर मान लो पी टू है तो यहां का प्रेशर भी इंक्रीज होकर क्या हो जाएगा, पी टू प्लस में डेल्टा पी हो जाएगा। यानी कि इसकी वॉल पर और वाटर में हर एक पॉइंट पर यह प्रेशर क्या हो जाएगा, सिमिलरली पहुंच जाएगा बिना कहीं पर एब्जॉर्ब हुए। तो यही पास्कल ने कहा कि जब किसी एनक्लोज्ड फ्लूइड के ऊपर <coughs> सॉरी एनक्लोज्ड फ्लूइड का अगर हम स्मॉल अमाउंट से भी अगर प्रेशर इंक्रीज करते हैं तो प्रेशर इंक्रीज करने से क्या होता है कि वो सारा का सारा प्रेशर अब्जॉर्ब ना होके वाटर के हर एक पॉइंट पर क्या हो जाता है, पहुंच जाता है या उस पर डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है। इसी को क्या कहा गया है, पास्कल्स लॉ। ठीक है, तो चलिए आज की क्लास यहीं समाप्त करते हैं, है ना। पास्कल्स लॉ का जो एप्लीकेशन है कल देखेंगे, कल यहीं से शुरू करेंगे हम, ठीक है। तो अगर आज का सेशन पसंद आया हो तो सेशन को लाइक करें, साथ में अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और हो सके तो हमारे चैनल को भी आप लोग क्या कर लें, सब्सक्राइब कर लें, ठीक है, ताकि आने वाले अपडेट्स आपको मिलते रहें। बाकी आपका दिन शुभ हो। जय हिंद, जय भारत। इसी तरीके से आप पढ़ते रहें और आगे बढ़ते रहें।